जय मातादी साथियो, हम में से बहुत लोग माता वैशनो देवी के भक्त हैं और माता वैशनो देवी के दर्शन करने जाना चाते हैं लेकिन इस करोना काल में माता वैशनो देवी के दर्शन करने के लिए कुछ रूल्स बदल चुके हैं और यदि आप माता वैशनो दिवी के दर्शन करने जा रहे हैं तो ये rules पता होना आपको बहुत जरूरी है कि क्या आप वहाँ दर्शन करने जा भी सकते हैं या नहीं क्या आपको जाने के लिए अपना करोना का RT-PCR टेस्ट कराना पड़ेगा या नहीं वो टेस्ट अगर होता है तो कहां से होता है और यदि आपने वो टेस्ट नहीं कराया और आप कट्रा पहुच गए तो उसके बाद आपको क्या करना है तो इस वीडियो में हम आपको माता वैशनो दिवी जाने के लिए कोरोनों से रिलेटेड सारी इंफोर्मिशन देंगे तो ये वीडियो आइन तक देखना और यदि आप नहीं है तो बारा चानल जरू सब्सक्काइब करें बस दबाएं लाल बटन और इसे के साथ दबाएं घंटे का निशान हम निकल पड़े हैं अपनी माता वैशनो देवी की ट्रिप पे सह परिवार और इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि माता वैशनो देवी की दर्शन करने अगर आपको जाना है तो वहाँ जाते टाइम कोविट के क्या-क्या रूल से आपको फॉलो करने पड़ेंगे क्या आपको कोई रिपोर्ड विपोर्ड चाहिए वहाँ पे जाने के लिए आटी पीशिया टेस्ट कराना ज़रूरी है या नहीं है और अगर आप यहां से कराके नहीं जाते तो वहाँ पर कौन सी जगह पे आपका आटी पीशिया टेस्ट होगा यह सब कुछ दिखाने वा आटी पीसी आर टेस्ट कराना बहुत ज़रूरी है जो की सिर्फ आईसी एमर अप्रूव लैप से ही होना चाहिए तो जम्मो आने से पहले यह टेस्ट कैसे कराएं सबसे पहले आपको ढूड़ना ज़रूरी है आईसी एमर अप्रूव लैप्स को यह बहुत ही आसान है बस आरोग्य से तु आप पे जाईए, जब आप अपने आरोग्य से तु आप खोलेंगे, तो आपको सबसे पहले स्क्रीन दिखीगी यह, अगर आप नीचे की तरफ जाएं, तो यहाँ पे नीचे लिखा आता है Laboratories with COVID-19 Testing Facilities इस पे आप क्लिक करें, और आप पहुँच जाएंगे उस पेज़ पे, जहाँ पर वो दो तरीकी की Labs दिखाएंगे, एक है Government Approved Labs और एक है Private Labs, मेरा सजेशन होगा आपको कि Private Labs में ही कराएं, क्योंकि Government Approved Labs में पे रिपोर्ट आने में बहुट टाइम लगता है और वहाँ की Facilities से भी मैं जादे इंप्रेस नहीं हूँ इसलिए अपने घर के पास, आप जितनी भी Private Labs हैं वो यहाँ से ढून सकते हैं, बस आपको क्लिक करना है यहाँ पे Private Labs पे, और यह Short List कर देगा सिर्फ वो Private Labs जो आपके घर के पास हैं तो बस इनी लैब में से किसी एक को Contact कीजिए चाहे तो आप लैब में जाके टेस्ट करा सकते हैं या फिर आप Sample Collect करने के लिए घर पे भी लोगों को बुला सकते हैं कुछ Extra Charges दे कर जैसा कि हमने किया, हमने भी एक ICMR Approved Lab को Call करके Sample Collection के लिए घर पे बुलाया और घर पे ही हमारी RT-PCR Report Negative आ गई हाला कि हम Train से गई थे, बट स्टिल हमने अपनी RT-PCR Report पहले ही करा ली थी ताकि आगे कोई Problem ना हो अब बात करते हैं Train से जाने की अगर आपको Train से माता वैशनोदेवी जाना है तो आपको Direct कट्रा तक की Train मिल सकती है हम Delhi में रहते हैं तो हमने दिल्ली से Direct कट्रा तक की Train ली थी श्रीशक्ती जब भी आप किसी भी State जाते हैं तो ये बहुत मैटर करता है कि आपकी Arriving State यानि कि जहां आप जा रहे हैं उस State के Covid Rules क्या हैं जैसे कि अगर आप माता वैशनोदेवी जा रहे हैं तो जम्मू के Covid Rules क्या हैं और दूसी चीज जो बहुत मैटर करती है वो ये भी मैटर करती है कि आपकी Departure State के Covid Rules क्या है इट मीज जहां से आप जा रहे हैं उस State के भी Rules आपको जानने बहुत जरूरी हैं जैसे कि हम दिल्ली से जा रहे हैं तो हमें दिल्ली और जम्मू दोनों State के Covid Rules जानने बहुत जरूरी थे तो हमने जब दिल्ली से ट्रेन पकड़ी तो हमें सबसे पहले ये देखना था कि दिल्ली के railway station पे Covid report चेक हो रही है या नहीं दिल्ली के railway station पे Covid report नहीं चेक हो रही है या नहीं यदि आप ट्रेन से डिरेक्ट कड़ा नहीं जा रहे है जम्मू तक जा रहे हैं और जम्मू से बस पकड़ की कड़ा जाएंगे तो जम्मू के station में भी आप अपना Covid का RTP PCR टेस्ट करवा सकते हैं और आपकी Covid report भी वहाँ चेक होगी कट्रा पहुशने के बाद हमने जाना कि श्री शक्ती ट्रेन से जो भी कट्रा आये थे उन सब को अपनी Covid report चेक करानी बहुत जरूरी थी और जिल लगों के पास पहले से ही Covid report नहीं थी उनका on the spot test हो रहा था जिसमें 2-5 गंटे उन्हें अपनी reports के लिए वेट करना पड़ता जिनके बाद reports है न उसकी line है जिनके पास reports है उनकी line है ये जिनके पास नहीं है जो test अभी कराएंगे और 5 गंटे वेट करना पड़ेगा जिने वो है हम जहां से जा रहे हैं लेकिन हमाई पर report है क्योंकि मम्मी है हम इसलिए हमाँ से जा रहे हैं यह वाली line report वाली जिसमें हम लगया और यह हमारे सामने वाली line है यह वो है जिनका corona test हो तो यह उसकी पूरी की हुगा अगर आप यहां पर भी आके करवा सको यह अनुज महाँ पर घड़े इनका test हो गया ना जब आप कट्रा पहुँँ जाएंगे तो तीन ऐसी जगा है जहाँ पर आपकी reports चेक होंगी सबसे पहले जैसे हमारी हुई कट्रा railway station पर दूसरी जगा है अगर आप helicopter से भवन तक जा रहे हैं तो हेलिपेट पर आपकी reports चेक होंगी और तीसरा अगर आप पैदल या घोड़े से जा रही हैं तो बाल गंदा जो की माता वैस्णोदेवी की चड़ाई की entry है वहाँ पर आपकी COVID की report चेक होगी तो भी होटल में सेटल हो गए हैं तयार होके अब हम चड़ाई शुरू करने वाले हैं माता वैस्णोदेवी की station पे वहाँ पर report स्टेक हो रही थी पूरी train में जितने भी लोग थे सबको line लगाए उन्होंने बहुत लंबी कतार लगी हुई थी तो जिसके पास report थी वो report दिखा के जारे थी जिनके पास नहीं थी वो तो उनके लिए वो वहीं पर test कर रहे थे और वो test का result आने तक उनको वहीं wait करना था 2-5 गंटे का समय था जो उनको wait करना था और उसके बाद ही अगर वो negative होती report तब वो कटरा में आ पाते स्टेशन से तो ये सीन है और अगर स्टेशन से किसी तरह पायचांस किसी भी तरह निकल भी गए और आपके बाद रिपोर्ट नहीं है तो बाल गंगा पर चड़ाई से पहले आपको फिर से report दिखानी पड़ती है तो इसलिए मेरा स्टेशन ये रहेगा कि घर से ही अपना कोविट का RT-PCI टेस्स कराके आओ और negative report साथ में लेकर आओ तो ज्यादा बेस्ट है अभी हम सब त्यार हो चुके हैं निकल रहे हैं चड़ाई के लिए यदि आप बस से भी कट्रा आ रहे हैं तो भी आपके लिए rules सेम ही रहेंगे बाल गंगा पर तो आपकी कोविट रिपोर्ट की चेकिंग जरूर ही होगी बाल गंगा के एंट्री पे खड़े हैं जहां पर हमें घोडे चेकरने थे अर्दुवारी तक के तो इतने सारे घोडे वाले चिपड़े हैं हमारी पिता जी के कि बढ़ा मुश्किल हो गया था सेलेक करने के लिए लेकिन फाइनली सेलेक कर लिया है अभी तक हमारी कोविट रिपोर्ट नहीं रेखी गई है बाले घ़र से ही ये करा के चले ताकि आप आगे कहीं ना फस जाएं या फिर आपको आगे बहुत सारा टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मेरा suggestion यही रहेगा कि घर से ही RTVCR report लेकर चले और यह कट्रा आने की COVID rules है at present अभी के लिए क्योंकि हर महीने हर हफते rules change हो रहे हैं तो आप जब भी जाएं अपने latest rules पता करके जरूर जाएं तो यह थी हमारी कट्रा आने के लिए COVID rules की वीडियो आई होप आपको वीडियो पसंद आई है अगर पसंद आई है तो लाइक बटन जरूर दबाया और यदि आप नहीं है तो हमारा चानल जरूर सब्सक्राइब करें just hit this red button and the bell sign और हमने अभी एप्रिल में ही कट्रा की trip करी है जिसका पूरी सीरीज आपको हमारे cards में और description में मिल जाएगी तो वो पूरी सीरीज जरूर देखना अगर आप ऐसे ही वैशनो देवी घूमना चाते हैं जैसे हम घूमे हैं तो हमारी वैशनो देवी की पूरी travel guide जरूर हैं सब कुछ हमने एक ही जगा इखटा करके आपके लिए रखा हुआ है ताकि आपको एक ही जगा अपने सारे सवालों के जवाब मिल जाए और यहां तक कि सिर्फ वैशन देवी ही नहीं इंडिया की बहुत सारी स्टेट की travel guide एक single video में हमने पिरो रखी है जो आपको हमारे membership section में तो अभी के अभी हमारा join button क्लिक करें और उसमें हमारी domestic ए international membership ले और पाई ये कहीं भी जाने की पूरी complete travel guide जिसका नाम है how to book yourself या फिर आप हमारी supporter membership भी ले सकते हैं हमारे comment contest के लिए जो भी member एक महिने में सबसे जादा और सबसे सही comment करता है उसको मिलते है couple movie tickets या फिर 200 रुपे paytm cash absolutely free और इस वीडियो के लिए हमारा comment contest का question ये है कि वैश्नो देवी की सारी जगाओं में एक वो कौनसी जगा है जहाँ पर आपकी covid की report check होगी ही होगी चाहिए flight से आए चाहिए आप train से चाहिए आप bus से वो एक कौनसी जगा है जहाँ पर आपकी covid report ज आपस्ते